नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
आज के इस वीडियो में हम जीएस पेपर टू से रिलेटेड टॉपिक इंटरनेशनल रिलेशन को डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे इंडिया और इसराइल के डिप्लोमेटिक रिलेशंस, क्योंकि फ़िलहाल में ही इंडिया और इसराइल ने तीस साल पूरे किए हैं अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस के, तो ये टॉपिक एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है write a short note on India Israel diplomatic relations. भारत-इजराइल राजनयिक संबंधों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। हम आंसर की शुरुआत करेंगे बताते हुए कि इंडिया और इसराइल अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन की थर्टीएथ एनिवर्सरी मना रहे हैं, अपने राजनयिक संबंधों के तीसरे वर्ष का जश्न मना रहे हैं और इसी के उपलक्ष्य में दोनों देशों ने मिलकर एक थर्टी नंबर के आकार का एक लोगो लॉन्च किया है। इस लोगो में डेविड का सितारा और अशोक चक्र बने हैं। अशोक चक्र जैसे कि हमें पता है कि इंडिया का नेशनल एम्बलम है और इसी तरीके से डेविड का सितारा या स्टार ऑफ डेविड जो है ये इसराइल के झंडे पर बना हुआ है। अब बाद में गूगल करके देखिएगा कि ये स्टार ऑफ डेविड कैसा दिखता है। फिर हम बताएंगे कि इंडिया ने इसराइल को एक as a country official recognition दी थी 1950 में, लेकिन इंडिया और इसराइल के जो बायलैटरल टाइज हैं, द्विपक्षीय संबंध हैं, ये उनतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे से स्थापित हुए थे और उसी के बाद से इंडिया और इसराइल कॉन्स्टेंटली एक अच्छा संबंध बनाए हुए हैं और बहुत सारी फील्ड्स में मिलकर काम कर रहे हैं, जैसे हेल्थ केयर में, एग्रीकल्चर में, वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट में, डिफेंस में, साइंस टेक्नोलॉजी में, रिसर्च डेवलपमेंट में, आर्ट एंड कल्चर में, टूरिज्म एंड स्पेस में। इन सारे सेक्टर्स में इंडिया और इसराइल मिलकर तब से काम करते चले आ रहे हैं और इंडिया और इसराइल के रिलेशंस कॉन्स्टेंटली फ्लरिश कर रहे हैं, समृद्ध बनते जा रहे हैं। फिर इंडिया और इसराइल के रिलेशन अलग-अलग सेक्टर्स में कैसे हैं, हम सेक्टर्स वाइज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कल्चरल रिलेशन या सांस्कृतिक संबंध। तो जूइश पीपल यानी यहूदी लोग भारतीय समाज का अविभाज्य अंग रहे हैं बहुत लंबे समय से। इंडिया की सोसाइटी में जूइश लोग रहे हैं और इंडिया का कल्चरल रिलेशन जो है दोनों देशों के बीच में, इंडिया और इसराइल के बीच में, वो भी हज़ारों साल पुराना है। बहुत सारे यहूदी लोग इंडिया में रहते हैं और वो इंडिया का ही पार्ट बन चुके हैं। तो एक तो सबसे पहले कल्चरल रिलेशन में ये पॉइंट है। उसके बाद हम देखते हैं इकॉनमी, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में कौन-कौन से पॉइंट्स हैं। तो मर्चेंडाइज ट्रेड जो इंडिया और इसराइल के बीच का है ये चार पॉइंट एक चार बिलियन डॉलर था अप्रैल 2020 से फरवरी 21 के बीच में।
और इंडिया इसराइल का एशिया में तीसरा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है और पूरे वर्ल्ड में देखा जाए तो सातवां सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। उसके बाद इसराइल ने इंडिया के इकॉनमी को हमेशा सपोर्ट किया है make in India made with India के कॉन्सेप्ट के साथ, जिस मेक में इंडिया में इसराइल की बहुत सारी फैक्ट्रीज़ हैं, बहुत सारी कंपनीज़ हैं जिन्होंने इंडिया में इन्वेस्ट किया हुआ है। इंडियन के डिफरेंट सेक्टर्स में बहुत सारी इसराइल की कंपनीज़ ने इन्वेस्ट किया है और इसराइल इस कॉन्सेप्ट पे चलता है made in India make with India, इस कॉन्सेप्ट पे इसराइल काम करता है। तो इकॉनमी के फील्ड में हमने देखा क्या क्या संबंध है। फिर हम फिर हम आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर civil services के पेड कोर्सेज स्टार्ट हैं UPPSC प्री और मेंस 2022 के लिए। तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके इन पेड ग्रुप्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा, वन टू वन गाइडेंस दी जाएगी, आपकी सारी क्यूरीज को सॉल्व किया जाएगा, आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी और आपके आंसर्स को रिव्यू भी किया जाएगा। तो अगर आप अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें और ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करें, आपको बहुत फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर हम देखते हैं डिफेंस में देखा जाए तो इसराइल इंडिया को रशिया के बाद सबसे बड़ा सप्लायर है डिफेंस इक्विपमेंट का। और जो Phalcon A W A C S airborne warning and control system India की जो सिक्योरिटी फोर्सेस में, साथ ही साथ जो पाइथन मिसाइल्स हैं ये इसराइल की बनाई हुई दोनों इक्विपमेंट्स हैं। फिर एग्रीकल्चर की फील्ड में देखें हम तो ड्रिप इरिगेशन, ड्रिप सिंचाई की प्रणाली जो है इंडिया को इसराइल से ही मिली है। और साथ ही साथ भारत और इसराइल के बीच कृषि सहयोग के विकास के लिए तीन साल का समझौता हुआ है। इंडिया और इसराइल ने एक पैक्ट साइन किया है जिसमें इंडिया में एग्रीकल्चर को बढ़ावा दिया जाएगा इसराइल के साथ मिलकर, क्योंकि इसराइल में बेसिकली काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री है इसराइल, तो इसराइल की टेक्नोलॉजी इंडिया अपने यहाँ यूज़ करना चाहता है इरिगेशन में, एग्रीकल्चर में, जिससे इंडिया के एग्रीकल्चर सेक्टर को फ्लरिश किया जा सके। फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हम देखेंगे तो इसराइल अभी रिसेंटली पार्ट बना है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, जिससे कि इंडिया ने शुरू किया था। साथ ही साथ पेंडेमिक के टाइम पे, महामारी के समय पे बहुत सारे चिकित्सा उपकरण, health equipments, medical equipments Israel ने इंडिया को भेजे थे। और इसराइल इंडिया को water management practices Bundelkhand region में में वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस करने के लिए हेल्प कर रहा है। देखिए, इसराइल के पास सबसे अच्छी टेक्नोलॉजी है कि समुद्र के खारे पानी को पीने लायक पानी में कन्वर्ट कर लेता है। तो वाटर मैनेजमेंट में इसराइल बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप हो चुका है। तो इंडिया उसका सहयोग लेकर के अपने आप को इतना डेवलप करना चाहता है, जो इंडिया के जो वाटर स्कैर्स वाले रीजन हैं, जहाँ पे पानी की काफ़ी कमी देखी जाती है, जैसे सबसे ज़्यादा हमारा सूखा रीजन पाया जाता है बुंदेलखंड में। तो इस तरीके के रीजन्स में इसराइल की टेक्नोलॉजी का अगर इंडिया में आ जाए तो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिल सकता है, सूखे की जो प्रॉब्लम है ये ख़त्म हो सकती है। तो मेनली वाटर मैनेजमेंट में इसराइल के साथ काफ़ी अच्छा इंडिया काम कर रहा है।
फिर हम वे फॉरवर्ड डिस्कस करेंगे और आंसर को कंक्लूड करेंगे। हम बताएँगे इंडिया और इसराइल के रिलेशंस में बहुत पोटेंशियल है, बहुत सारे वैश्विक मुद्दों, ग्लोबल इश्यूज पर काम करने के लिए। ग्लोबल इश्यूज जैसे जलवायु परिवर्तन, पानी, भोजन की कमी, जनसंख्या विस्फोट, आतंकवाद, इस रूप इन दो इन सारे मुद्दों पर ये दोनों कंट्रीज अगर सक्रिय रूप से काम करें तो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट इस सेक्टर में देखने को मिल सकता है। और साथ ही साथ both countries if they both countries have strong ties and this can be strengthened by further mutual cooperation. तो इसी के साथ आज का ये टॉपिक हमने कवर किया। हम आगे आने वाले वीडियोस में भी इंटरनेशनल रिलेशंस के और टॉपिक कवर करते रहेंगे वन बाय वन। तो बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.